नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों आज है 28 मई 2020 और आज की प्रमुख खबरें जान लेते हैं जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की यूपी बोर्ड के परिणाम को लेकर के। दोस्तों आज की अपडेट है, तैयार होने लगा यूपी बोर्ड परीक्षा का परिणाम। दोस्तों उत्तर प्रदेश के यूपी बोर्ड में अब तक लगभग 90 फीसदी कापियों का मूल्यांकन पूरा हो चुका है। सिर्फ 10 फीसदी कापियां ही बची हैं जांचने के लिए, लेकिन जिस तेज़ी के साथ कापियां जांची जा रही हैं उसी तेज़ी के साथ जो बोर्ड है वो परीक्षा परिणाम की तैयारी में भी लग गया है। सूचना यहाँ पर यह मिल रही है कि अब अभ्यर्थियों के जो नंबर हैं विषयवार अंकपत्र पर चढ़ाए जाने लगे हैं और इसके साथ ही संभावना ये बन रही है कि जून अंत तक यूपी बोर्ड का परिणाम जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, बहुत से ऐसे छात्र छात्राएं हैं, लगभग 50 लाख से अधिक हैं जो परिणाम का इंतजार कर रहे हैं। रोल नंबर चढ़ाए जाने के अनुसार अब जल्दी काम होगा और आपका 30 जून के पहले रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। ठीक है, CBSE और आईसीएसई की से भी आगे यूपी बोर्ड निकलता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जहां पर ये दोनों बोर्ड अभी तक परीक्षा ही पूरी नहीं करा पाए, परिणाम तो बहुत दूर की बात है। तो सबसे पहले तो ये अपडेट हो गया। दूसरी अपडेट की बात कर लेते हैं CBSE बोर्ड को लेकर के। CBSE बोर्ड के जो छात्र हैं जो लॉकडाउन में इधर उधर कहीं अलग अलग ज़िलों में फंसे हैं, उनके लिए ये सुविधा दी गई है कि दोस्तों ये अब किसी भी <clears throat> जगह पर किसी भी परीक्षा केंद्र पर परीक्षाएं दे सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जहां पर पहले परीक्षा दी हो वहीं पर परीक्षा दें। इनको एक सहूलियत दी गई है। ठीक है, यहाँ पर लिखा है CBSE ने 10वीं और 12वीं की बची हुई परीक्षाओं को लेकर के छात्रों को एक और राहत देने का फैसला किया है। बची हुई बोर्ड परीक्षाएं 1 से 15 जुलाई के बीच होनी है, लेकिन जो छात्र इस बीच दूसरे जिलों में चले गए उन्हें नज़दीक में ही परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए जो छात्र हैं वो अपने अपने स्कूलों से संपर्क करते रहें। जैसे ही CBSE परीक्षा की अधिसूचना जारी करता है, इस संबंध में अपना आवेदन जरूर दर्ज कराएं स्कूलों में कि कहाँ फंसे हैं और कहाँ पर वो परीक्षा देना चाहते हैं। ठीक है, CBSE का कहना है कि जल्द ही इसकी अधिसूचना जारी की जाएगी। जून 2020 के पहले सप्ताह में अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। तो जितने भी छात्र हैं वो अपने स्कूलों के टच में रहें। अगली अपडेट की बात कर लेते हैं। 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर के अपडेट है। लिखा है फॉर्म भरने में की चूक, अब मौका जाने का डर। दोस्तों बहुत से ऐसे छात्र छात्राएं हैं जो आवेदन फॉर्म भरने में चूक कर गए, गलती कर गए, अब उन्हें नौकरी का खतरा सता रहा है। यहाँ पर दो केस दिए गए। पहला केस ये है जिन्होंने इसमें एक परीक्षार्थी हैं वो दिव्यांग है, लेकिन जब फॉर्म भरा था 2018 में तो उस समय कट दिव्यांग का कॉलम भरना छूट गए थे। अब उनको डर सता रहा है कि दिव्यांग कोटे का लाभ नहीं मिलेगा और इससे बहुत परेशान है, बहुत अभ्यर्थियों ने ट्विटर पर हर जगह सब कुछ किया, लेकिन संशोधन का कोई भी मौका नहीं दिया गया। उसी तरीके से यहाँ पर केस दूसरा है। इसमें क्या है कि ये एक अभ्यर्थी हैं और उसमें शिक्षा मित्र हैं और जब फॉर्म भरा था उसमें शिक्षा मित्र कॉलम नहीं भरा था इन्होंने। शिक्षा मित्र ये नहीं बताया था कि हम शिक्षा मित्र हैं, जनरल कैंडिडेट जैसे फॉर्म भर दिया था। अब इनको डर सता रहा है कि शिक्षा मित्र फॉर्म में नहीं मेंशन किया है, इस वजह से इनको बारह अंक नहीं मिलेगा और इसलिए इनका चयन भी नहीं हो पाएगा। तो ये सारे जो अभ्यर्थी हैं अब चिंतित हैं क्या होगा, क्योंकि मोबाइल नंबर संशोधन तो मिल गया था लेकिन अन्य संशोधन का कोई भी मौका इनको नहीं दिया गया। वहीं पर बीटीसी जो दोस्तों छात्र है उन्होंने ये कहा है, सीएम से गुहार लगाई कि बीटीसी छात्रों को पहले प्राथमिकता दी जाए। यहाँ पर दे सकते हैं, उत्तर प्रदेश में अध्ययनरत लगभग छः लाख बीटीसी और डीएलएड प्रशिक्षुओं ने प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए प्रथम वरीयता देने को बुधवार को मुख्यमंत्री से गुहार लगाई है। अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा विभाग, एनसीईआरटी, एससीईआरटी परीक्षा नियुक्त प्राधिकारी कार्यालय को ईमेल के माध्यम से मांग पत्र भेजा है। उन्होंने कहा है कि बीटीसी अभ्यर्थी ट्रेंड है और इसलिए इनको पहले वरीयता दी जाए, ठीक है। लेकिन सरकार की तरफ से अभी तक इसमें कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। तो दोस्तों ये एक बड़ी अपडेट है। अब देखना ये होता है कि इसमें क्या होता है। वैसे होना कुछ नहीं है, जो नियम शर्तें पहले से लागू हैं वही उसी के अनुसार भर्ती होगी। भर्ती में बीएड बीटीसी सभी एक बराबर हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि बीटीसी को प्रथम वरीयता दी जाए। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में दोस्तों पदों का विवरण देख लीजिए आपने, किस तरीके से यहाँ पर पदों का विवरण किए दिया गया है वो आप समझिए। ये तो आप लोग जानते होंगे, जन अनारक्षित के लिए पचास परसेंट सीटें होती हैं, एससी के लिए इक्कीस परसेंट सीटें होती हैं, एसटी के लिए दो परसेंट, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट, इस तरीके से हंड्रेड परसेंट। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जो हॉरिजॉन्टल आरक्षण मिलता है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन मिलता है, क्षैतिज आरक्षण, उसके लिए बात, ठीक है। बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे हैं सर कितनी कितनी सीटें हैं, तो यहाँ पर समझ लीजिए कैसे मिलता है। सबसे पहले तो कैटेगरी में आइए, जब अनारक्षित के लिए पचास परसेंट सीटें हैं उनहत्तर हज़ार में से, तो ये बनेंगी चौंतीस हज़ार पाँच सौ। इन चौंतीस हज़ार पाँच सौ सीटें में जो नब्बे परसेंट सीटें हैं वो ओपन होंगी। ओपन का मतलब उसमें कोई भी कैंडिडेट आ सकता है, ठीक है। और नब्बे परसेंट के हिसाब से देखा जाए तो इकतीस हज़ार पचास सीटें बनेंगी जो जनरल अभ्यर्थियों के लिए हैं, मतलब आरक्षित अभ्यर्थियों के लिए हैं। लेकिन दस परसेंट जो सीटें इसमें से ये इनको क्षैतिज आरक्षण दे दिया जाएगा। क्षैतिज आरक्षण का मतलब है इसमें डीएफएफ के लिए दो परसेंट, एक्स सर्विसमैन के लिए पाँच परसेंट, दृष्टिबाधित के लिए एक परसेंट, श्रवणबाधित के लिए एक परसेंट, अन्य दिव्यांगता के लिए एक परसेंट, इस तरीके से यहाँ पर बांटा गया है। तो अगर बात कर लेते हैं अनारक्षित की, तो चौंतीस हज़ार पाँच सौ में से इकतीस हज़ार पाँच सौ सामान्य अभ्यर्थियों के लिए होंगी, मतलब अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए होंगी, और कैटेगरी वाइज ये यहाँ पर सीटें दी गई हैं। आपको बता दें जो क्षैतिज आरक्षण का लाभ मिलता है वो आपकी कैटेगरी के अंदर ही मिलता है। जैसे बात कर लेते हैं एससी की, एससी में इक्कीस परसेंट आरक्षण मिलता है। इस हिसाब से उनहत्तर हज़ार का अगर इक्कीस परसेंट निकालेंगे चौदह हज़ार चार सौ नब्बे आएगा।
इसमें से जो 90 परसेंट सीटें होंगी वो ओपन होंगी। ओपन का मतलब उसमें दिव्यांग नहीं आ, आ पाएंगे, ठीक है। तो तेरह हज़ार इकतालीस ये ओपन सीटें हो गई। इसके बाद जो दस परसेंट सीटें बची चौदह हज़ार चार सौ नब्बे में से, ये क्षैतिज आरक्षण के अंतर्गत बांट दी जाएंगी और इसमें से ये जो परसेंटेज दिया गया पाँच परसेंट, दो परसेंट, एक एक परसेंट, इस हिसाब से सीटें बटेंगी और कुल मिलाकर के यहाँ पर फिर वही टोटल आ जाएगा। इस तरीके से जो क्षैतिज आरक्षण होता है वो आपको कैटेगरी के अंदर ही इसका लाभ मिलता है। इसका अगर देखना चाहते हैं डिटेल से हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, इसको आप लोग देख सकते हैं। RO ARO सत्यापन की बात कर लेते हैं दोस्तों। RO ARO सत्यापन कार्यक्रम कल से शुरू हो गया है, ठीक है। लोक सेवा आयोग और राजस्व परिषद में RO ARO और एआरओ लेखा पदों पर सफल उनतालीस अभ्यर्थियों का पहले दिन बुलाया गया, जिसमें सिर्फ अट्ठानवे प्रतिशत अभ्यर्थी उपस्थित रहे, दो परसेंट अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। आज भी मूल्यांकन सत्यापन कार्यक्रम चलेगा और अब सत्यापन कार्यक्रम का दूसरा शेड्यूल भी आ गया है, आप लोग वेबसाइट से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। अगली अपडेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अपडेट है राज्य अध्यापक पुरस्कार को लेकर के। राज्य अध्यापक पुरस्कार दोस्तों अब इसकी डेट जो है वो एक जून से लेकर के तीस जून तक कर दी गई है। पहले ये जो डेट थी एक अप्रैल से तीस अप्रैल थी, लेकिन उस समय आवेदन नहीं हो पाए। लेकिन अब एक जून से लेकर के तीस जून तक आप लोग राज्य अध्यापक पुरस्कार के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अगली अपडेट की बात कर लेते हैं तो मुक्त विद्यालय मुक्त विश्वविद्यालय बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी। उत्तर प्रदेश राजेश टंडन मुक्त विश्वविद्यालय से जो भी छात्र बीएड एवं बीएड विशिष्ट शिक्षा सत्र 2020 के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं, उनके लिए आवेदन की डेट एक बार फिर से बढ़ा दी गई है। अब आप लोग इसमें 20 जून तक अपना आवेदन करके हार्ड कॉपी विश्वविद्यालय को भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों आज की पूरी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।